अठारह सौ बावन, 1852 में जो अनाउंसमेंट हुई थी साउथ इंडिया में कि हम कुछ रिक्रूटमेंट करना चाहते हैं, एक विदेशी कंपनी है, नौकरी देगी, अच्छी तनख्वाह देगी, जिसके लिए काफ़ी सारे लोग गए थे मंदिर के पीछे। और वहीं पर गया था अंबरासन, जिसकी उम्र मात्र चौदह वर्ष की थी। वो सिलेक्ट हो गया था क्योंकि तेज तर्रार था, फुर्ती थी, पेड़ों पर चढ़ रहा था, सब कुछ उसने वहां करके दिखाया। इसीलिए उसे इस काम के लिए सुटेबल एक कैंडिडेट माना गया था। इसी प्रकार के नौ और लड़के वहां पर सिलेक्ट हुए थे। सबको मैसूर बुलाया गया। मैसूर में उनकी ट्रेनिंग हुई और उसके बाद भारत के अलग-अलग कोने में उन्हें रेन गेज इंस्टॉल करने के लिए भेज दिया गया। अनबरासन, जिसे काम मिला था कुमाऊं के जंगल के अंदर जाकर रेन गेज को इंस्टॉल करना और वहां से सभी रीडिंग्स कंपनी को देना, जो कि सांबरा नाम की एक कंपनी थी, जो एक नई कंपनी थी, स्टार्टअप थी। लेकिन ये कंपनी साउथ इंडिया से लड़कों को रिक्रूट करके नॉर्थ इंडिया में क्यों भेज रही थी, जबकि वहाँ के खुद के लोग, कुमाऊं के लोग, गढ़वाल के लोग, वहाँ के लोग भी इतने निपुण होते हैं पहाड़ों के अंदर, और ये उनके खुद के पहाड़ थे, लेकिन फिर भी इस कंपनी ने ऐसा किया था। ये बात सोचने लायक तो थी, लेकिन अनबरासन को अभी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। जिस रोज अनबरासन ने खच्चर के साथ अपनी यात्रा शुरू की और वो जंगलों के अंदर चल रहा था, जा रहा था, उसे कुछ इस प्रकार की निशानियां मिली जिसने उसे सोचने पर मजबूर कर दिया। ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि इस प्रकार की निशानियां कैसे बनी, क्यों बनी। जहां पर पेड़ों के ऊपर कुछ ऐसे मार्क्स थे जैसे किसी भारी भरकम जानवर ने कुछ निशान बनाए हो। हालांकि अनबरासन मुदुमलाई के जंगलों में ही पला बड़ा था, साउथ इंडिया के जंगलों में पला बड़ा था, लेकिन जो कुमाऊं की टेरेन थी और जो साउथ इंडिया की टेरेन थी उसमें जमीन आसमान का अंतर था। इसलिए यहाँ के जंगलों को समझना उसके लिए तब मुश्किल बनता जा रहा था जब वो इस प्रकार की चीजें देख रहा था, जहां पर कुछ कैंप फायर जो अधर में ही किसी ने बुझा दी हो, वहां से कोई भागा हो, किसी के कुछ कपड़े, किसी के जूते, किसी के चप्पल, इस प्रकार की चीजें वहां पर पड़ी थी। लेकिन इसका क्या कारण था ये अभी तक क्लियर नहीं था, समझ में नहीं आ रहा था। अनबरासन लगभग साढ़े बारह एक बजे उस स्थान पर था जहां पर उसने ऐसे दृश्यों को देखा। अभी भी लगभग आधा रास्ता बारह तेरह किलोमीटर उसे जाना था जिस गांव के पास उसे रेन गेज को इंस्टॉल करना था।
वो अभी आधे रास्ते दूर था। अंबरासन कुमाऊं के उस घने जंगल में एक ऐसी जगह पहुंच चुका था जहां का सन्नाटा असहज करने वाला था। यह कोई साधारण खामोशी नहीं थी, बल्कि एक ऐसी खामोशी जो हर कदम पर सांस रोक देने का एहसास कराती हो। चारों तरफ ऊंचे ऊंचे पेड़ और घने पत्तों के साथ एक अभेद दीवार की तरह खड़े थे। बांज के पेड़, देवदार के पेड़, चीड़ के पेड़, जिनकी शाखाएं सूरज की रोशनी को रोक रही थी। नीचे जमीन पर सूखी पत्तियों और नमी से भरी मिट्टी की परत थी, लेकिन किसी पत्ते की सरसराहट भी नहीं सुनाई दे रही थी। अंबरासन ने अपनी आंखों से चारों ओर का जायजा लिया। वह भी जंगल से परिचित था, दक्षिण के घने जंगलों से आया था और जानता था कि ऐसी खामोशी खतरे का पहला संकेत हो सकती है। ऐसे माहौल में कोई भी आवाज करना अपने सिर पर आफत बुलाने जैसा था। उसने गहरी सांस ली और अपने भीतर के डर को काबू में किया। फिर उसने अपने मन में ही यह सोचा कि ऐसी कौन सी चीज है जो उसे खतरे के बारे में बता सकती है, कोई अंदाजा लगाने में मदद कर सकती है, क्योंकि किसी भी प्रकार की कोई भी कॉलिंग पूरे जंगल में नहीं हो रही थी। तब उसका दिमाग चला, क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया वो खुद भी जंगलों में रहने वाला व्यक्ति था। उसने यही सोचा कि जो उसके साथ खच्चर है, इससे बड़ा संकेत कौन दे सकता है उसे किसी भी खतरे का। उसने अपनी नजर उस खच्चर के चेहरे पर दौड़ाई। खच्चर अपने दोनों अगले पैर जमाए हुए बिल्कुल स्थिर खड़ा था। उसकी मांसपेशियां तनी हुई थी और कान हल्के हल्के हिल रहे थे। अंबरासन को समझने में देर नहीं लगी कि खच्चर की इस स्थिरता का मतलब यही है कि खतरा कहीं आसपास नहीं बल्कि आगे कुछ दूरी पर मौजूद है। उसने बिना कोई हलचल किए खच्चर की ओर ध्यान केंद्रित किया, क्योंकि वह जानता था कि जंगल में अक्सर जानवर इंसानों से पहले खतरे को भांप लेते हैं। इस गहरी और खामोश घड़ी में जंगल अपने ही नियमों के तहत सांस ले रहा था और अंबरासन उसी के हिसाब से अपनी अगली चाल सोचने लगा। अंबरासन ने ठंडी हवा में खड़े होकर अपने हालात का जायजा लिया।
उसने अपने मन में सोचा कि क्यों कोई स्थानीय व्यक्ति इस काम के लिए आगे नहीं आया। कुमाऊं के इस जंगल का डर इतना था कि लोग यहाँ कदम रखने से भी कतराते थे। शायद इसीलिए उन्हें दक्षिण भारत के घने जंगलों में पले और खतरों के आदि आदिवासियों को यहाँ बुलाया गया था। लेकिन अब ये सब सोचने का कोई मतलब नहीं था। वह यहाँ पैसे कमाने के लिए आया था और पैसे उसे मिल भी रहे थे। बस उसे अपनी जान बचाकर इस जंगल के हर दिन को पार करना था। अंबरासन, जो एक आदिवासी कबीले से ताल्लुक रखता था, बचपन से ही तीर कमान और लाठी चलाने में माहिर था। यह जंगल उसके लिए नया जरूर था, लेकिन खतरों का सामना कैसे करना है वह जानता था। उसने खतरे की आहट को भांपते हुए खच्चर को वहीं एक मजबूत पेड़ से बांध दिया। अपनी सुरक्षा के लिए उसने आसपास नजर दौड़ाई, क्योंकि उसके पास किसी भी प्रकार का कोई हथियार नहीं था। ना उसे कुछ दिया गया था, ना उसे कुछ बताया गया था। और बांज के एक पेड़ की एक मजबूत शाखा तोड़ ली। शाखा को उसने बड़े कौशल से एक लाठी का रूप दिया, लेकिन उसे पता था कि जंगल में सिर्फ एक लाठी से काम नहीं चलेगा। उसने अपने साथ लाए गए औजारों पर नजर डाली। बारिश को मापने वाला जो यंत्र, जिसे रेन गेज कहा जाता था, लगाने के लिए उसे कुछ औजार भी दिए गए थे, जिसमें एक तीखा गुदाला भी था, जिसे इस्तेमाल करके एक गड्ढा खोदना था ताकि रेन गेज को उसके अंदर लगाया जा सके। अंबरासन ने गुदाले को पेड़ से घिसकर धारदार बना दिया और फिर उसी से लाठी को तेज भाले का रूप दे दिया। अब यह लाठी सिर्फ एक साधारण डंडा नहीं रही, बल्कि एक ऐसा हथियार बन गई थी जो जरूरत पड़ने पर किसी शिकारी जानवर से उसका मुकाबला कर सके। समय धीरे धीरे बीत रहा था। जंगल की घड़ी में हर पल का मोल था। दोपहर के करीब दो बज चुके थे। अंबरासन ने आसमान की ओर देखा, जहां सूरज अब पेड़ों के बीच झांक रहा था। उसे पता था कि अगर वह अब आगे नहीं बढ़ा तो रात उसे इसी जंगल में बितानी पड़ेगी। और रात का मतलब था अंधकार का साम्राज्य, जहां हर कदम पर खतरा मंडराता है। उसने लाठी को मजबूती से पकड़ा, गहरी सांस ली और अपने अगले सफर की तैयारी करने लगा और उस डगर की तरफ नजरें गड़ा कर देखने लगा जहां से उसे जाना था। परंतु दिल में एक शक था और वो था कि खतरा आगे किस दिशा से होगा। अंबरासन ने दूसरी नजर से खच्चर की तरफ देखा, जो अब भी अपने स्थान पर एकदम स्थिर खड़ा था। खच्चर की ऐसी स्थिति को वह अच्छे से समझता था। जानवर अक्सर इस प्रकार से खतरे की मौजूदगी बताते हैं, लेकिन उसके पास समय की कमी थी। दोपहर के बाद जंगल में तेजी से अंधेरा छाने लगेगा और रात यहां मौत का दूसरा नाम होती है। उसने अपने भीतर के डर को दबाया और खच्चर की लगाम को मजबूती से पकड़ा। खच्चर को वहीं छोड़ना भी खतरनाक था, क्योंकि यह न केवल उसकी मदद का एकमात्र साधन था, बल्कि उसकी सामान और औजार भी उसी पर तो लदे हुए थे। अंबरासन ने खच्चर को हल्के इशारे से आगे बढ़ने का संकेत दिया और खुद उसके बगल में धीमे कदमों से चलने लगा। हर कदम पर वह अपने आसपास की हरकतों पर बारीकी से नजर रखे हुए था। सूखी पत्तियां और टूटी टहनियां जमीन पर फैली हुई थी, लेकिन वह यह सुनिश्चित कर रहा था कि उसका कदम किसी भी पत्ते पर ना पड़े, ताकि कोई आवाज ना हो। खच्चर भी उसकी सावधानी को समझते हुए बिना कोई शोर किए आगे बढ़ रहा था, लेकिन फिर भी खच्चर की चाल में एक तनाव था और ये तनाव ही सभी मुसीबतों की जड़ थी। इस तनाव का मतलब था कि खच्चर आगे बढ़ने के लिए इतना उत्सुक नहीं है। जंगल का सन्नाटा पहले से भी गहरा हो चुका था। पेड़ों की शाखाओं के बीच हल्की हल्की हवा गुजर रही थी, लेकिन यह हवा भी अंबरासन को किसी छिपे हुए खतरे की चेतावनी की तरह लग रही थी। उसके हाथ में भाले की तरह नुकीली लाठी थी, जिसे उसने कसकर पकड़ा हुआ था। हर कुछ कदमों पर वह रुककर चारों तरफ नजर दौड़ाता, कानों को हवा में तैरती किसी भी आवाज को पकड़ने के लिए सतर्क रखता। उसे पता था कि अगर कोई शिकारी पास है तो वह भी अपने शिकार पर नजरें गड़ाए होगा। खच्चर की चाल भी धीमी थी। उसके नथुने हल्के हल्के फड़क रहे थे। यह इस बात का संकेत था कि खतरा शायद ज्यादा दूर नहीं है। अंबरासन ने अपने कदम और धीमे कर दिए। अब उसका हर फैसला उसके और खच्चर दोनों की जान बचाने के लिए था। उसने सोचा, अगर खतरा अचानक सामने आ गया तो क्या वह खच्चर को छोड़कर भागेगा या उसके साथ रहकर लड़ने की कोशिश करेगा। लेकिन अभी भी उसके पास सिर्फ एक ही विकल्प था और वो था आगे बढ़ना, आगे बढ़ना। अंबरासन धीरे धीरे पेड़ों के बीच से गुजर रहा था। उसकी हर नस सतर्क थी। तभी उसकी नजर एक विशाल उम्र दराज पेड़ की जड़ों पर पड़ी। यह पेड़ बाकी सभी से अलग था। उसकी मोटी और फैली हुई जड़ें जमीन से बाहर निकली हुई थी, मानो किसी रहस्य को अपने अंदर समेटे हुए हों। इन जड़ों के बीच कुछ ऐसा था जिसने अंबरासन को ठिठकने पर मजबूर कर दिया। उसने ध्यान से देखा और पाया कि वह एक खाकी रंग की पुरानी टोपी थी जो समय और मौसम की मार से बुरी तरह जर्जर हो चुकी थी। टोपी की हालत देखकर यह साफ था कि यह काफी समय से यहां पड़ी थी। उसके किनारे फटे हुए थे, उस पर धूल और काई जमी हुई थी और कपड़ा लगभग सड़ने की कगार पर था। अंबरासन ने टोपी को उठाने से पहले चारों ओर सतर्क निगाहों से देखा। जंगल में हर चीज का एक मतलब होता है और ऐसी टोपी का यहां मिलना साधारण बात नहीं थी। यह टोपी किसी सरकारी कर्मचारी की लग रही थी, शायद किसी पुराने गार्ड या रेंजर की जो कभी इस इलाके में काम करता होगा। अंबरासन ने अपनी सांसें थाम ली और टोपी को हल्के से उठाया। उसकी पकड़ में आने पर टोपी से धूल के बादल उड़े और हवा में एक हल्की बासी गंध फैल गई। यह गंध नमी और समय की थी, लेकिन उसमें एक अजीब सी बेचैनी भी थी। उसने टोपी को पलट कर देखा, इसमें कोई पहचान चिन्ह नहीं था। फिर भी यह टोपी जैसे अपने साथ कोई कहानी लिए हुए थी, किसी का सफर, किसी की आखिरी याद। अंबरासन का दिल तेजी से धड़कने लगा। उसके मन में सवाल उठने लगे, यह टोपी किसकी थी? वह व्यक्ति कहाँ गया? क्या वह इस खतरनाक जंगल में अपना रास्ता भटक गया था या कुछ और हुआ था? उसने टोपी को वापस उसी जगह पर रख दिया और चारों तरफ नजर घुमाई। यह जगह अब और भी खतरनाक सी लगने लगी, मानो जंगल की हर चीज उसे अपनी कहानी सुनाने की कोशिश कर रही थी। लेकिन अंबरासन जानता था कि जंगल अपने राज आसानी से नहीं खोलता। उसने अपनी लाठी को कसकर पकड़ा और आगे बढ़ने का फैसला लिया, लेकिन अब हर कदम के साथ उसकी सतर्कता दुगनी हो चुकी थी। जैसे ही अंबरासन और आगे बढ़ा, अब वो एक ऐसी जगह पर पहुंच गया था कि उसके सामने का दृश्य बड़ा ही भयानक लग रहा था।
अंबरासन उस वक्त एक ऐसी स्थिति में था जहां हर सांस भारी लग रही थी। उसके सामने खड़ी चढ़ाई थी और रास्ता इतना पथरीला और खतरनाक कि खच्चर का संतुलन बिगड़ते ही वे दोनों गहरी खाई में गिर सकते थे। उसने खच्चर को संभालने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसे समझ आ गया कि जब तक भार कम नहीं किया जाएगा तब तक चढ़ाई नामुमकिन है। वो बीच रास्ते में खड़े थे, एकदम इंक्लाइंड। उसने रस्सियों को खोलना शुरू किया, लेकिन समय की हड़बड़ी और अपने थके हाथों से उसने गलती कर दी। एक गलत गांठ खुली और रेन गेज खच्चर की पीठ से सरक कर नीचे खाई में जाकर गिरने लगा। उसकी आंखों के सामने वो चमकदार उपकरण तेजी से नीचे गिरते हुए पत्थरों से टकरा रहा था। अंबरासन का दिल धड़कने लगा। रेन गेज उसकी यात्रा का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा था और अब वह खाई के अंधेरे में कहीं पड़ा हुआ था। लेकिन इससे पहले कि वह कुछ और सोच पाता, भार हल्का होते ही खच्चर ने अचानक सिर उठाया और बिना किसी चेतावनी के उस दिशा में भागने लगा जहां से वे लोग आए थे, यानी पीछे की तरफ। लेकिन अंबरासन के लिए रेन गेज सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण था। उसे सबसे पहले उसे देखना था कि वो कहां पर पड़ा हुआ है, क्योंकि जल्द ही रात हो जाएगी और रात के अंधेरे के बाद उसे ढूंढ पाना बड़ा मुश्किल होगा। अंबरासन ने नीचे की तरफ कूद मारी और जब उस उपकरण के पास पहुंचा ही था कि ऊपर जिस रास्ते पर खच्चर भागा था उस रास्ते पर धूल का एक गुब्बार उठा हुआ था। ऐसा लग रहा था कि मानो किसी ने वहां पर कोई संघर्ष किया है। संघर्ष कौन कर सकता था? यानी कि जो ये खच्चर था, जब ये खच्चर पीछे भागा तो जो भी जानवर इन दोनों को पूरे रास्ते से स्टॉक कर रहा था, जो इनकी हर हरकत पर नजर रख रहा था, उसने अकेले खच्चर को पीछे भागते देख उसे पकड़ लिया। और जब उसे पकड़ा तो उसके जो निचले पैर थे, जो जमीन पर थे, उन्होंने धूल का एक बड़ा गुब्बार बना दिया। अचानक ऊपर के रास्ते से एक भारी घसीटने जैसी आवाज सुनाई दी। अंबरासन ने ऊपर देखा, लेकिन धूल और धुंध के बीच कुछ भी साफ नहीं दिख रहा था। फिर भी उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई बड़ी आकृति झाड़ियों के बीच से हिली हो। उसका मन तेजी से संभावनाओं का आंकलन करने लगा। क्या कोई शिकारी जानवर वहां था या जंगल का कोई और रहस्यमय खतरा? खच्चर की स्थिति जानने के लिए उसे हर हाल में ऊपर चढ़ना था। उसने अपनी लाठी को भाले की तरह कसकर पकड़ा और तेज कदमों से ऊपर की तरफ चढ़ाई शुरू की।
रेन गेज जहां पर पड़ा था उसे उस जगह का अब मालूम था, लेकिन खच्चर की लोकेशन ढूंढना भी उतना ही जरूरी था। हर कदम उसका दिल तेज धड़क रहा था, मानो कोई अदृश्य ताकत उसके करीब आ रही हो। रास्ते में कई बार उसे लगा कि कोई उसके पीछे है, लेकिन मुड़कर देखने पर हर बार बस वही धूल और झाड़ियों की हलचल। जैसे जैसे वह ऊपर पहुंचा, हवा और भी भारी लगने लगी, सांस चढ़ने लगा, मानो जंगल की हर चीज उसे रोकने की कोशिश कर रही थी। अब अंबरासन उस जगह से कुछ ही कदम दूर था जहां खच्चर आखिरी बार दिखा था। उसने खुद को मानसिक रूप से तैयार किया। यहाँ कुछ भी हो सकता था, लेकिन वह जानता था कि जंगल में सिर्फ हिम्मत और सतर्कता ही उसकी जान बचा सकती थी। अंबरासन के दिल की धड़कन अब और तेज हो गई थी, क्योंकि वह जानता था कि यह जंगल कभी भी किसी भी खतरे को लेकर आ सकता था। खच्चर पर हमला जिस प्रकार से हुआ, जो उसने देखा, जो धूल उड़ी, जो पत्थरों के टकराने की आवाजें आई, उसके कानों में गूंज रही थी। लेकिन यह समझने में उसे परेशानी हो रही थी कि हमला एग्जैक्टली किस पॉइंट पर हुआ। उसकी नजरें लगातार ऊपर और चारों ओर झुकी हुई थी, क्योंकि वह जानता था कि अब वह अकेला रह गया है। अंबरासन ने गहरी सांस ली और धीरे धीरे रास्ते पर कदम बढ़ाए, लेकिन उसके कदम अब इतने आत्मविश्वास से भरे हुए नहीं थे। वह समझ गया था कि अगर उसे जंगल में रात बितानी पड़ी तो यह उसके लिए जानलेवा हो सकता था। शाम गहरी हो रही थी और अंधेरा घेरने की तैयारी कर रहा था। जंगल की चुप से घबराए बिना वह खच्चर की दिशा में बढ़ा, जहां आखिरी बार उसने खच्चर को देखा। उसकी उम्मीद थी कि खच्चर के पास उसकी जरूरी चीजें होंगी, जिनमें तंबू, बाकी का सामान। लेकिन जैसे ही वह करीब पहुंचा, उसकी हालत और भी खराब हो गई। जहां से धूल का गुबार उठा था, वहीं पर चट्टानों पर रक्त लगा हुआ था, लेकिन खच्चर का कोई नामो निशान वहां नहीं था। अंबरासन अब किसी और प्रकार से सोचने लगा था, क्योंकि उसे अब यकीन था कि उसके खच्चर के ऊपर किसी जंगली जानवर ने हमला किया और उसे मार डाला। ये रात बिताने के लिए जो तंबू लेकर आया था, वो तंबू भी खच्चर के ऊपर ही लगा था जब वो भागा था, क्योंकि गलत रस्सी खुलने के कारण रेन गेज नीचे गिर गया था, जबकि उसने रस्सी खोली थी तंबू की और राशन की, ताकि वो उसे नीचे रख देगा, खच्चर ऊपर चढ़ जाएगा और उसके बाद वो तंबू और राशन अपने आप उठा कर ले आएगा। लेकिन यहां सब गलत हो गया था। शाम आ चुकी थी, अब आगे बढ़ पाना नामुमकिन था, यानी रात शायद यहीं बितानी होगी। दोस्तों, खच्चर पर हमला हो चुका, रेन गेज नीचे गिर चुका। अकेला चौदह वर्ष का अंबरासन हाथ में एक भाले जैसी लकड़ी लिए खड़ा है। क्या वो अपनी मंजिल तक पहुंच पाएगा? क्या वो वो काम कर पाएगा जो शायद अभी तक कोई नहीं कर पाया? जो सबूत उसे रास्ते में मिले, ये उन्हीं चीजों के सबूत थे कि ये काम एक प्रकार से नामुमकिन हो गया था। इसी कारण से कोई भी स्थानीय व्यक्ति इस काम को करने के लिए राजी नहीं था और दूर दराज से, दक्षिणी भारत से लोगों को बुलाया गया था। दोस्तों, कल आखिरी एपिसोड में ये कहानी कुछ ऐसे पड़ावों से होकर गुजरेगी जिसे आप जिंदगी भर याद रखेंगे। लेकिन दोस्तों, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, यहीं पर मेरे साथ आसपास कहीं रहिएगा। आपकी रात शुभ हो। गुड नाइट, शब्बा खैर एंड शुभ रात्रि।